तीज, रक्षाबंधन, जन्माष्टमी सभी त्योहारों में आप मीठा मीठा खा के थक गए हैं। तो आज हम खट्टी मीठी चटपटी काचरे की चटनी बनाएँगे। नमस्कार, मेरा नाम सीता कुमावत और मेरे चैनल sitascooking में आपका स्वागत है। आज हम खट्टी मीठी काचरे की सब्जी बनाएँगे, बहुत ही टेस्टी बनती है और आप इसको रोटी, पूड़ी, पराठा किसी के साथ में भी सर्व कर सकते हो। ये 250 ग्राम मैंने काचरी ली है। ये बारिश के मौसम में मिलती है, बारह महीने नहीं मिलती है। ये अच्छी पकी हुई काचरी है। आपको काटते समय ये चेक कर लेना है कि ये काचरी पकी हुई है कि कच्ची है। कच्ची काचरी रहती है तो वो कड़वी रहती है, वो आप देख के काट लेना और देख के ही सब्जी बनाना है। और ये देखो इस तरीके से काट लेना है। आप अपनी पसंद से चौकोर, गोल कैसे भी शेप में काट सकते हो। ये देख सकते हो मैंने एक काचरी का तीन चार टुकड़ा किया है। आप अपनी पसंद से कैसे भी काट सकते हो। ये देखो मैंने सारी काचरी को काट के तैयार कर लिया है। काचरी को काटने से पहले आपको धोना है, धोना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसमें मिट्टी वगैरह बहुत रहती है। अभी एक कटोरी लेंगे और उसमें दो चम्मच लाल मिर्ची पाउडर की डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा मसाले डाल सकते हैं। एक चम्मच धनिया और आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच दरदरा धनिया है वो भी डाल रही हूँ मैं, इससे अच्छी चटनी बनेगी। और थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले को मिक्स करके 10 मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि मसाले थोड़े हल्के से फूल जाए। अभी एक कढ़ाई या पैन ले लेंगे और उसमें एक बड़ी चम्मच तेल की डाल देंगे। तेल गर्म हो रहा है तब तक हम थोड़े खड़े मसाले ले लेंगे। खड़े मसाले में मैंने एक दालचीनी का टुकड़ा, जीरा, दो लौंग, दो तेज़ पत्ता और थोड़ी सी हरी सौंफ ली है। सारे मसाले को साथ में ही डाल देंगे। अभी एक बारी कटा हुआ प्याज डाल देंगे। ये सब्जी में आपको प्याज पसंद नहीं हो तो आप स्किप कर सकते हो। अभी थोड़ी सी हरी मिर्ची और लहसुन अदरक का पेस्ट मैंने दरदरा कूट के लिए है वो डाल देंगे और साथ में ही इसको भी भून लेंगे। हल्का सुनहरा कलर होने तक इसको भूनेंगे। दो तीन मिनट बाद में मसाले अच्छे से भुन गए हैं। ये देख सकते हो हल्का हल्का कलर चेंज हो गया इसका। अभी जो मसाले भिगो के लिए है वो डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे और दो तीन मिनट तक इसको पकाएँगे। जब तक मसाले में से तेल नहीं वापस छोड़ दे तब तक पकाएँगे। ये देख सकते हो मसाले अच्छे से पक गए हैं। अभी जो काचरी काट के लिए वो डाल देंगे इसमें और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही अच्छी सब्जी बनती है और आप इसको रोटी, पूड़ी, पराठा किसी के साथ में भी सर्व कर सकते हो और आप इसको सफ़र में भी लेके जा सकते हो। बहुत ही अच्छी सब्जी बनती है और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये सब्जी को आप फ्रीज में रख के एक हफ्ते तक एंजॉय कर सकते हो और बाहर रख के भी आप तीन से चार दिन तक खा सकते हो। अभी ढक्कन लगा के दो तीन मिनट तक पका लेंगे। दो तीन मिनट बाद में चेक करेंगे। बहुत ही अच्छी टेस्टी सब्जी बनती है। दो तीन मिनट बाद में इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे।
और थोड़ा सा पानी डालेंगे क्योंकि ये इसको पकने में थोड़ा टाइम लगता है, हल्की कड़क रहती है, इसके लिए थोड़ा पानी डालेंगे तो, तो सब्ज़ी नीचे तले में चिपकेगी नहीं और बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनेगी। और आपको याद दिला दूँ कि आज की मेरी रेसिपी आपको कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताना। और वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। और मेरे चैनल पर नए आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन भी दबाइए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिले। और ये देख सकते हो सब्ज़ी हमारी अच्छे से पक गई है। ये सब्ज़ी को मैंने लो टू मीडियम गैस पे पाँच से छः मिनट तक पकाया है। अभी थोड़ा सा गुड़ लेंगे, आप चीनी भी डाल सकते हो। मैंने गुड़ लिया है, इसको थोड़ा सा चाकू से कट कर लेंगे, बारीक बारीक टुकड़े कर लेंगे। ये देख सकते हो इसी तरीके से मैं सारे गुड़ के टुकड़े कर लूँगी। गुड़ के टुकड़े हो गए हैं, अभी इसको सब्जी में डाल देंगे। आपको गुड़ सब्जी में पसंद नहीं हो तो इसकी भी कर सकते हो और गुड़ की जगह आप शक्कर भी डाल सकते हो इसमें। अभी गुड़ डाल के दो मिनट तक इसको ऐसे ही रहने देंगे ताकि गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाए। ये देख सकते हो गुड़ अच्छे से पिघल गया है और सब्जी भी हमारी टेस्टी बन के तैयार हो गई है। अभी इसको अलग बाउल में निकाल लेंगे। बहुत ही अच्छी चटपटी सब्जी बन के तैयार हुई है। और ये काचरी की सब्जी आपको बारिश में ही मिलेगी क्योंकि बारह महीने तो मिलती नहीं है, बारिश के मौसम में ही ये काचरी मिलती है और बहुत ही अच्छी सब्जी बनती है। इसकी हरी मिर्ची और काचरी की सब्जी बना सकते हो, मीठा डाल के भी बना सकते हो, बिना मीठा डाले भी आप इसकी सब्जी बना सकते हो। बहुत ही अच्छी चटपटी सब्जी बन के तैयार होती है, एकदम केरी की अचार की तरह सब्जी बनती है। और आप इसकी सब्जी बनाइए और इन्जॉय करिए। आज का वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं इसको रोटी के साथ में सर्व कर रही हूँ। अपने पसंद से आप भी बनाइए और इन्जॉय करिए। और आप ये सब्जी को पराठा पूड़ी के साथ में इंजॉय करोगे तो बहुत ही अच्छी लगती है और एकदम चटपटी सब्जी बन के तैयार होती है। अगर आप मेरी रेसिपी भरोसा करते हो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।